गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। देखिए बच्चों, ये जो क्वेश्चन है वो छोटा क्वेश्चन है और ये टू मार्क्स में आपको एग्ज़ाम में आ सकता है, क्योंकि ट्वेंटी क्वेश्चन अब जो है वन मार्क्स के ट्वेंटी क्वेश्चन आते हैं और फिर टू मार्क्स के क्वेश्चन लगे, यानी फोर्टी क्वेश्चन है टोटल। सीबीएसई ने पैटर्न चेंज, तो जो छोटे क्वेश्चन है वो ज़्यादा आते हैं, तो इसको वन मार्क्स या टू मार्क्स में भी पूछा जा सकता है। तो इसको आप समझिए, बहुत आसान क्वेश्चन है। उसने कहा है एक फिगर दिया है जिसमें चार पॉइंट्स दिए हुए और उसने कहा ए सी और बी डी इक्वल है, यानी यह ए से सी का जो लेंथ है ये और बी से डी का जो लेंथ ये आपस में बराबर है। तो आपको प्रूव करना है ये ए बी का जो लेंथ ये और ये सी डी का जो लेंथ ये आपस में बराबर लाना है आपको। तो बहुत आसान क्वेश्चन है। आपको दिया क्या है, है ना, जो दिया उसको, क्योंकि हम हमेशा कोई भी क्वेश्चन प्रूव करना है तो जो दिया हुआ उसका इस्तेमाल करना चाहिए हमको पहले। तो हम क्या लिखेंगे, चूँकि गिवन क्या दे रखा है, ए सी किसके बराबर है बच्चों, बी डी के बराबर है। और ए सी को दो भागों में लिख सकते हैं हम, तो ए सी को मैं क्या लिख सकता हूँ, A B plus B C. तो इस ए सी को मैंने यहाँ पर क्या नोट कर दिया, ए, इसकी जगह A B plus B C, इस ए सी के प्लेस पर मैंने ये नोट कर लिया, यहाँ लिख लिया, ठीक है। बी डी की जगह क्या नोट कर सकता हूँ मैं, ये बी डी दो भागों में बटा हुआ है, B C plus C D, तो इस बी डी को मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, B C plus C D. समझ में आ रहा होगा बच्चों। अब यहाँ पर देखो, ये बी सी को जब मैं इधर ले आऊँगा नेगेटिव हो जाएगा, तो बी सी से बी सी आपका कैंसिल हो जाएगा, तो इसको मैं डायरेक्ट भी कैंसिल कर सकता हूँ। तो यहाँ से क्या मिल गया बच्चों, ए बी बराबर सी डी, और ये आपका क्वेश्चन हल हो गया। समझ में आ रहा होगा बच्चों। तो बस इतना ही करना है। तो वन या टू मार्क्स में आपको आ सकता है ये क्वेश्चन। प्यारे बच्चों, question number seven, five point one exercise का लास्ट क्वेश्चन है। ये टू या थ्री मार्क्स में आपको पूछा जा सकता है क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन भी है। आप इसको ध्यान से देखिएगा और इसको आता सब है, आपको लिखना आना चाहिए। इसको क्या नोट करना, क्या कह रहा है, why is axiom five in the list of Euclid's axioms considered a universal truth. और यहाँ आगे लिखा है note that the question is not about the fifth postulate. Postulate और एग्जाम्स अलग-अलग पढ़े हैं हमने। तो एग्जाम जो है फिफ्थ वाला, उसमें क्या कह रहा था कि होल जो है पूरा जो है कोई भी एक पूरी चीज़ जो है उसके टुकड़े से बड़ा होता है। ये जैसे मान लो पेन है, ठीक है ना। ये मान लो यहाँ से ये इतना बड़ा पेन था तो इसको दो भागों में कर दिया, तो ये पूरा पेन जो है इस, इस टुकड़े से बड़ा होगा ना, या इससे ये पेन बड़ा होगा। तो ये सब जानते हैं। एक लीटर दूध है, उसमें से सौ ग्राम दूध, हंड्रेड मिलीग्राम हमने बाहर निकाल लिया, तो क्या होगा, वह एक लीटर दूध ज़्यादा होगा ना हंड्रेड मिलीग्राम से। तो यहाँ से इसी को आगे बढ़ाते हुए अप, हम क्या करेंगे, इसको प्रूव करना है कि यूनिवर्सल ट्रूथ कैसे, इसके एक दो एग्जाम्पल देंगे। तो यूक्लिड्स फिफ्थ एग्जाम क्या है, the whole is greater than the part, ये उसने कहा है, ठीक है ना। तो हम जानते हैं कि a part is never greater than whole, यानी जो पार्ट है वो होल से तो बड़ा हो ही नहीं सकता, हंड्रेड मिलीग्राम वन लीटर से बड़ा हो ही नहीं सकता है, ठीक। तो इसको दो केसेस में आप इसके अलावा भी दूसरे एग्जाम्पल दे सकते हो, मैं यहाँ दो एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको समझाने के लिए। केस फर्स्ट लिया मैंने, ये मान लो मैंने एक, एक मैथमेटिकली प्रूव कर रहे हैं, sum of three number A B C is S. तो हम क्या लिखेंगे मैथमेटिकली, एस जो है ए बी और सी का सम है, तो एस किससे मिला, ए मिलकर बना है, ए ये संख्या ए बी और सी तीनों से मिलकर बना, तो क्या ए एस से बड़ा होगा? नहीं होगा। एस हमेशा ए से बड़ा होगा, एस बी से भी बड़ा होगा, एस सी से भी बड़ा होगा। ये पार्ट है तो पार्ट से बड़ा हमेशा एस होगा। तो एस ए से भी बड़ा है, बी से भी बड़ा है, सी से भी बड़ा है, या ये दोनों मिला दे तो दोनों से भी बड़ा है, इन दोनों को मिला दे तो इनसे भी बड़ा है, और ए और सी को मिला दे तब भी एस बड़ा है। तो इसका मतलब होल इज़ ग्रेटर देन होता है हमेशा उसके पार्ट से। तो ये तो फर्स्ट हमने प्रूव किया मैथमेटिकली। सेकेंड हम ले रहे हैं, जैसे हमारा कंट्री है, हमारा जो इंडिया है देश, उसको ले रहे हैं। तो we know that M P is a state of India, है ना। मध्य प्रदेश जो है इंडिया का एक स्टेट है। तो इंडिया किन से मिलकर बना है, सारे स्टेट यूनियन टेरिटरी से मिलकर बना है। तो इसमें अलग-अलग स्टेट सब मिला के इंडिया बना है। किस किस से, एमपी, यूपी, राजस्थान, महाराष्ट्र और बीच में सारे जम्मू कश्मीर तक, है ना, जितने भी स्टेट और यूनियन टेरिटरी है सबसे मिलकर इंडिया बना है। समझ गए बच्चों? तो क्या इंडिया से बड़े ये हो सकते क्या? कभी नहीं हो सकते। इसका मतलब ये पार्ट है तो ये पार्ट हमेशा इंडिया से छोटे होंगे। तो इसका मतलब India greater than MP, India greater than होगा यूपी, यानी पार्ट से बड़ा होगा होल, इस पार्ट से बड़ा होगा होल। इंडिया का पार्ट है जम्मू कश्मीर, तो जम्मू कश्मीर से बड़ा होगा इंडिया। तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि एक यूनिवर्सल ट्रूथ है ये। तो हमने लास्ट में क्या लिख दिया बच्चों, hence axiom five consider as a universal truth, कि ये सत्य है कि हमेशा जो पूरी चीज़ रहती है, पूरी एक किटकेट टॉफ़ी है उसको तोड़ देंगे तो वो जो हिस्सा पार्ट है वो पूरी किटकेट का टॉफ़ी से हमेशा छोटा होगा।
Okay, thank you, have a nice day.